जय हिंद एस्पिरेंट्स, मैं रूबी ठाकुर स्वागत करती हूं आप सबका SSBCrackExams channel पर। तो मैं आज आई हूं आपसे बात करने एक और नए टॉपिक पर, और आज का जो टॉपिक है that is related to a recent update in the UP. So Uttar Pradesh में बेसिकली बैन कर दिए गए हैं halal-certified products. तो आज के पूरे वीडियो लेक्चर में जानेंगे कि क्यों ये फैसला लिया गया, हलाल होता क्या है, तो चलिए जानते हैं। सो न्यूज में था that is related to कि उत्तर प्रदेश जो कि एक भारत का राज्य है उसके अंदर हलाल सर्टिफाइड जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उनको बिल्कुल बैन कर दिया गया है एंड और इस सेक्शन के लिए कोई टाइम लिमिट नहीं, हालांकि इसको इमीडिएटली बैन किया गया है। तो कहा यह गया है कि ये डिसीजन आया है एक केस जो कि रजिस्टर किया है Lucknow Police ने, उसके बाद ही जिसमें जो केस है that is related to जो सर्टिफिकेशंस के रिलेटेड ये केस है कि जो हलाल प्रोडक्ट्स को सर्टिफिकेशन किया जाता है उसमें कुछ प्रॉब्लम है एंड uh, इसी के रिलेटेड पूरा का पूरा जो है बैन लगा दिया गया है। तो जानेंगे आगे। So this was a bit update for this. तो सबसे पहले जानते हैं कि यह हलाल होता क्या है। So this is an Arabic word जिसका मतलब है that is permissible and this is opposite to one other word जिसका मतलब है हराम, जिसका मतलब है फॉरबिडन। तो इन द इस्लामिक लॉ या मुस्लिम्स के लिए basically which will come under the halal that is permissible, ये सारा का सारा डाइटरी हैबिट्स के साथ लिंक करता है। Something is related to a halal certified so that is permissible, वो उसको खा सकते हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ it is हराम है या कुछ ऐसा है तो वो उस पर्टिकुलर डाइटरी में उसको uh, शामिल नहीं करते हैं। So this is related to all, जो हलाल का मतलब है that is with the dietary habits of the Muslims. So several kinds of, ऐसा नहीं है सिर्फ खाने के प्रोडक्ट्स में, हालांकि कॉस्मेटिक्स में, मेडिसिन में भी इसको हलाल सर्टिफिकेशन देखते देखी जाती है। Pork is the only meat जो कि फॉरबिडन है by the Quran, but for an animal meat it has to pass the halal check. So basically halal check करने के लिए एक प्रॉपर इस्लामिक लॉ से बनी हुई होनी चाहिए चीज, जो भी पर्टिकुलर पॉइंटर्स हैं जो उसमें मेंशन्ड होंगे according to the Islamic law, अगर वो सब पूरा होता है उसी के बाद ही उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को हलाल सर्टिफिकेशन दिया जाता है। इवन वेजिटेरियन डिशेस है वो भी हलाल कंसिडर की जाती हैं जब तक अगर उसमें कोई अल्कोहल ना हो। अगर उसमें अल्कोहल होगा so they will not be certified under the halal. So halal देखा जाए तो होलसम में अगर बात की जाए, हलाल इज ऑल रिलेटेड टू की डाइटरी हैबिट्स में खाने के रिलेटेड जो भी हलाल के अंडर आएगा वो कंज्यूम uh, किया जा सकता है in the Muslims by the Islamic law, लेकिन अगर वो नहीं आता है then they will not consume. And ये सिर्फ खाने तक नहीं, इवन कॉस्मेटिक्स और मेडिसिन में भी इसका ध्यान रखा जाता है। सो, बात करते हैं कि केस किसके रिलेटेड था, केस में क्या बात हुई। So case was registered by a Lucknow police and that was targeting Halal India Private Limited जो कि चेन्नई में है, Jamiat Ulema Hind Halal New Delhi and similarly Mumbai में भी, and Halal Council of India that is also in मुंबई। तो इन पर्टिकुलर अथॉरिटीज को टारगेट करते हुए Lucknow Police ने केस रजिस्टर किया था एंड इसमें कहा गया कि लार्ज स्केल कॉन्स्पिरेसी चल रही है ताकि नॉन halal-certified products जो है उनको कम, उनकी सेल जो है कम की जाए, इसलिए इस कॉन्स्पिरेसी को रचा जा रहा है। पहली चीज ये कही गई। दूसरा उन्होंने जो मुद्दा उठाया दैट इज कि ठीक है नॉन वेजिटेरियन चीजों में आप यूज करते हैं, लेकिन वेजिटेरियन प्रोडक्ट्स में हम इसकी सर्टिफिकेशन क्यों लेकर आए? बिकॉज, और इसमें UP Government का जो बेसिकली कहना है दैट इज कि जो सेक्शन 89 है एंड जो लॉ मेंशन किया गया है that is of the food law, food safety and standards act, उसके सेक्शन 29 के अंडर कुछ अथॉरिटीज को जिनको कहा, जिनको प्रॉपर पावर दी जाती है ये सब चीजें सर्टिफाई करने के लिए, तो दैट इज अराउंड कि ये जितना भी अभी सर्टिफिकेशन हलाल के रिलेटेड हो रहा है ये उसको कहीं ना कहीं वायलेट करता है। So that was the case around कि नॉन वेज में आप करते हैं ठीक है, लेकिन वेजिटेरियन आइटम्स में या कॉस्मेटिक्स में, मेडिसिन में आप क्यों कर रहे हैं? क्योंकि इसकी वजह से जो नॉन halal-certified आइटम्स है उनका क्या हो रहा है, उनका मार्केट में जो सेल वैल्यू है वो बिल्कुल कम हो रहा है। सो इसी के ऊपर बात की गई थी। Medicine, medical devices, cosmetic products are reported to feature the halal certificate on their packaging और labelling when there are no provisions for marking halal certification. किस तरह का कोई भी प्रोविजन उसमें मेंशन नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एक पर्टिकुलरली प्रॉफिट्स बनाने के लिए, एक्स्ट्रा प्रॉफिट्स बनाने के लिए जानबूझ के इसको मार्केट में किया जा रहा है। So that was all in the case जो कि रजिस्टर किया गया था। एक और मुद्दा उठाया गया था कि इससे हो सकता है जो प्रॉफिट्स आए, जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस या एंटी नेशनल्स की तरफ भी ये प्रॉफिट भेजे जा सकते हैं। अब कंट्रोवर्सीज में जो आई वो दो एस्पेक्ट्स में आ गई, one is with the Muslims and one with the Hindu people. So पहला जो एस्पेक्ट था that was the legality of the certificate, की जो सर्टिफिकेशंस इशू किए जा रहे हैं क्या उसके लिए प्रॉपर ऑथराइजेशन देखा जा रहा है। दूसरा है targeting people of a particular community. कहा यह जा रहा है कि ये तो सिर्फ एक कम्युनिटी को टारगेट किया जा रहा है। एक हाथ पे कह रहे हैं जो मुस्लिम ग्रुप्स हैं उनका कहना यह है कि अगर आपको ऐसा इशू है तो आप जो भी halal-certified products आप उनको कंज्यूम ना करें, एंड इवन जरूरी नहीं है खाने में ये मेडिसिन के साथ हमें चाहिए, we need this halal certification. Strongly endorsing the people from the community should only consume halal certified products even with medicine. उनका कहना ये है कि this is our law, we follow Islamic law and उसमें ये मेंशन है we have to consume only and only halal products. On the other hand जो हिंदू ग्रुप्स है वो इस बॉयकट कर रहे हैं halal-certified products को। While a certain section them has been asking Hindus to not consume halal certified products, another section has been asking to do away with the certification process. कुछ लोग कह रहे हैं कि आप मत कंज्यूम कीजिए, आप छोड़ दीजिए, लेकिन दूसरी तरफ वही लोग कह रहे हैं कि आप इस सर्टिफिकेशन प्रोसेस को ही बिल्कुल बंद कर दीजिए, done, it should be banned totally. अब इसके बीच में हलाल सर्टिफिकेट जो सर्टिफिकेशन बॉडीज है उनका भी एक रिप्लाई आया है, जिसमें से जामियत उलमा आई हिंद हलाल ट्रस्ट है, उनका कहना यह है कि जितनी भी गवर्नमेंट रेगुलेशंस मेंशन्ड है by the ministry of commerce and industry की जो नोटिफिकेशन है उसके अंडर जितना भी हमें, जितने रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं हम उन सबको फॉलो करते हैं, उसी के बाद ही सर्टिफिकेशन की जाती है। So to be registered by the National Accreditation Board for Certification Bodies under Quality Council of India. उनका कहना यह है कि सारे रूल्स को कंप्लीट करते हुए ही हमें एक अथॉरिटी मिली है, हम इनको पर्टिकुलरली सर्टिफाई कर पाए प्रोडक्ट्स को। अब बात करें हलाल सर्टिफिकेशन के ऊपर, तो डिपार्टमेंट ऑफ हलाल सर्टिफिकेशन जो कि एक आयरिश सर्टिफिकेशन बॉडी है, उनका कहना यह है कि animal must be alive at the time of slaughter, और जितने भी पॉइंटर्स है, अगर आपको हलाल सर्टिफाई कराना है तो उसके लिए जितने भी पॉइंटर्स हैं जो कि मेंशन्ड है बेसिकली हलाल को सर्टिफाई करने के लिए, वो सारे के सारे पूरे होने चाहिए। पहली बात। दूसरी बात, बात करें इंडिया में, तो इंडिया में कोई मैंडेटरी हलाल सर्टिफिकेशन सिस्टम अभी तक नहीं है, लेकिन फिर भी जो कुछ हलाल सर्टिफाइंग जो एजेंसीज हैं उनको जो क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया वही उनको पावर देती है। जैसे अभी हमने डिस्कस भी किया, जो ministry of commerce and industry के अंदर रूल्स सारे जो फॉलो करेंगे, सारी रेगुलेशन से जो हटेंगे, उसी के बाद ही वो अथॉरिटी दी जाती है। So that is all related to this particular update. तो अभी तो फिलहाल की बात यह है कि UP Government ने पूरा का पूरा जो है बैन कर दिया है हलाल सर्टिफाइड प्रोडक्ट्स जितने भी होंगे they will be totally banned. हालांकि अभी तो चेकिंग्स होना शुरू हो चुकी है, रेट्स पड़ना शुरू हो चुकी हैं शोरूम्स में। So that was all related to this particular update. So अभी आप स्क्रीन में देख रहे हैं हमारे कुछ courses of SSB interview. So SSBCrackExams तैयारी कराता है आपको एसएसबी इंटरव्यू की, जो कि बिल्कुल ऑनलाइन बैचेस हैं। हर महीने हमारे बैचेस बैठते हैं, आप उनमें ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं हमारे कुछ courses related to defence exams, NDA, CDS, AFCAT, आप इनमें ज्वाइन कर सकते हैं। सारा का सारा सिलेबस बिल्कुल डिटेल में कवर कराया जाता है। And while joining you can use this particular code जो कि है वॉरियर टेन। जैसे आप इस कोड को यूज करेंगे will be getting a ten percent off. So that's all for the day. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।